Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शाइनी और आज मैं आपके लिए एक वैरायटी रेसिपी लेकर आई हूं, Andhra Style palak ki chutney. चटनी आपने बहुत अलग अलग तरीके की खाई होगी, ये एक वैरायटी चटनी है। तो चलिए मेरे किचन में और देखते हैं किस तरीके से इसे बनाते हैं। palak ki chutney बनाने के लिए 2 मीडियम साइज़ की प्याज डाल दी है ग्राइंडर में, 2 मीडियम साइज़ के टमाटर डाल दिए हैं, 7 से 8 यहाँ पर लहसुन की कलियाँ डाली हैं। ये बड़ी वाली हैं, अगर आप छोटी ले रहे हैं तो आप 1/4 कप डालिएगा। एक छोटा साइज़ यहाँ पर इमली का डाल दिया है, 1 teaspoon Kashmiri red chilli powder, 1 teaspoon भर के डालिएगा नॉर्मल रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल के आप इसको पीस लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने पीस लिया है, इसमें पानी डालने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा आपको। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब पैन में मैंने यहाँ पर डाला है 2 से 3 टेबलस्पून कोकोनट ऑयल। आप चाहें तो जो भी ऑयल आप यूज़ करते हैं कुकिंग में आप वो यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को गर्म होने देंगे मीडियम फ्लेम पे। ऑयल गर्म हो जाएगा तो अब हम यहाँ पर डालेंगे 1 टीस्पून मस्टर्ड सीड्स। जैसे ये थोड़े से भुन जाएंगे उसी के साथ साथ हम डालेंगे 1 टीस्पून चने की दाल, 1 टीस्पून उड़द की दाल डालेंगे और उसी के साथ साथ 2 से 3 सूखी लाल मिर्च डाल देंगे यहाँ पर और थोड़े से करी पत्ता डालेंगे। इन सबको पहले आपको मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा भून लेना है, गर्म कर लेना है। ध्यान रखिएगा ये जो छौंका हम बना रहे हैं इसको जलाना नहीं है, वरना फ्लेवर सारा ख़राब हो जाएगा। तो देखिए मीडियम फ्लेम पे मैंने कुछ सेकंड्स के लिए इसको भून लिया था। हींग डाल देंगे आधा टीस्पून। अब इसको थोड़ा सा आप मिक्स कर लेंगे, कुछ सेकंड्स के लिए हम पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे, बिल्कुल भी जलाना नहीं है, इसे ध्यान रखना है। और अब हम यहाँ पर डाल देंगे अपना मसाला जो हमने पीस के रखा हुआ था। मसाला डालने के बाद आपको पहले इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। इसमें टमाटर डले हुए हैं तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि टमाटर जो है अपना पानी काफ़ी रिलीज़ कर देंगे। तो इसे मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़े से मसाले और डालेंगे। 1 टीस्पून यहाँ पर मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स और आधा टीस्पून यहाँ पर हल्दी का पाउडर। तो जैसे कि मैंने बोला है मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको मिक्स कर देंगे और ढक कर इसको मीडियम फ्लेम पे हम पकाएंगे तब तक जब तक ये जो टमाटर हैं कम्प्लीटली कुक ना हो जाए। अभी आप इस मसाले का कलर देख सकते हैं, थोड़ी देर बाद जब ये पक जाएगा तो इसका कलर थोड़ा डार्क हो जाएगा। ये जितना भी पानी है वो बिल्कुल ड्राई आउट हो जाएगा और जितना भी ऑयल हमने डाला है वो सारा सरफेस पे आ जाएगा। तो बस इसे कवर कर देंगे मीडियम फ्लेम पे और बीच बीच में इसे चेक करते रहेंगे। मैंने इस मसाले को 6-7 मिनट के लिए पकाया था मीडियम फ्लेम पे। आप देख सकते हैं मसाला काफ़ी डार्क हो गया है, पानी सारा इसका ख़त्म हो गया है और ऑयल भी काफ़ी रिलीज़ हो गया है। तो बस इसे हल्का सा मिक्स करेंगे और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मेन इंग्रेडिएंट जो कि है palak. तो यहाँ पर मैंने एक बंच palak को वॉश कर लिया था और उसको बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया था, वो पूरा हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद palak को अब आपको मिक्स करना है। ध्यान रखना है हमेशा एक बात का, जब भी आप palak की कोई भी रेसिपी बनाते हैं palak में हमेशा नमक देख कर डालना चाहिए, क्योंकि palak में भी थोड़ा नमक का कंटेंट होता है।
तो इसलिए नमक स्टार्टिंग में थोड़ा कम डालें और बाद में एडजस्ट कर सकते हैं आप। पहले अच्छी तरीके से मिला लें इसे। मिलाने के बाद मीडियम फ्लेम पे आप इसे 6-7 मिनट के लिए पकाएंगे। तब तक पकाएं जब तक palak बिल्कुल अच्छी तरह से आपका कम्प्लीटली कुक ना हो जाए। तो इसको मिला दिया है, इसे कवर करके मैं 6-7 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे छोड़ दूँगी और बीच बीच में इसको चेक करती रहूँगी। palak में भी थोड़ा पानी रिलीज़ होगा तो वो सारा पानी आपका ड्राई आउट हो जाएगा। और देखिए 6-7 मिनट के बाद हमारी बहुत बढ़िया सी palak ki chutney बनके तैयार हो गई है। बिल्कुल आंध्रा स्टाइल है ये। आप इसको गर्मा गर्म बॉयल्ड राइस के साथ ज़रूर खा कर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। ये एक डिफरेंट तरीके की चटनी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ट्राई ज़रूर करिएगा। और मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाने से पहले सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली आसान सी रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।